नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि Glimastin M टैबलेट का उपयोग किन कंडिशंस में किया जाता है। Glimastin M Tablet को कैसे लेना चाहिए और Glimastin M Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Glimastin M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Glimastin M एक brand name है Glimastin M Tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है Glimastin M Tablet के अंदर salt composition glymepiride और metformin होता है जब किसी व्यक्ती का blood sugar level किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्टर दो दवाओं के combination वाली Glimastin M Tablet को लेने की सलाह दे सकता है Glimastin M Tablet का उप्योगर type 2 diabetes में blood sugar के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है Glimastin M Tablet शरीर में blood sugar के लेविल को कम करती है शरीर में शरीर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वज़़ से kidney damage हो सकती है आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे damage हो सकती है इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है खाना खाने के दो घंटे बाद एक नोर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से कम होता है खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से लेकर 200 के बीच में है तो वह व्यक्ती परी डाइबिटिक स्टेज पर है परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेविल को बिना दवाओं की मदद से नियंतरण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल 200 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डाइबिटीज की समस्या है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में ग्लिमस्टिन एम टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में ग्लिमस्टिन एम टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे दस्थ होना, उल्ती आना या उल्ती आने का मन होना, वजन का बढ़ना, भूप कम लगना, मुँ के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी साइड इफेक्स ग्लिमस्टिन एम टैबलेट की वज़ह से हो सकते ह अब हम डिसकस करेंगे कि Glimastin M Tablet को कैसे लेना recommended होता है। Glimastin M Tablet को सुभा breakfast के समय खाना खाते समय बीच में लेना recommended होता है। या Glimastin M Tablet को खाना शुरू करने से तुरन पहले लेना recommended होता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरूात में Glimastin M1 Tablet को दिन में एक बार और सुभा के समय लेने की सला देते हैं। लेकिन शरीर में Blood Sugar की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्तर डोज को बढ़ा कर Glimastin M2 Tablet को भी दिन में एक बार और सुभा के समय लेने की सला दे सकते हैं। Glimastin M Tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए। Glimastin M Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में Blood Sugar के लेविल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको Glimastin M Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की Glimastin M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको Glimastin M Tablet के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए। चिनता वतनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए। Type 1 Diabetes होने पर, कोई Surgery होने पर, Diabetic Coma होने पर और Diabetic Ketosis होने पर Glimastin M Tablet को लेना recommended नहीं होता है. Blood Sugar बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको Glimastin M Tablet को लेने के बाद खाने को skip नहीं करना चाहिए. और आपको Glimastin M Tablet को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए। Pregnant महिलाओं में blood sugar के level को नियंतरन में करने के लिए insulin को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Glimastin M Tablet का सेवन करना recommended नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सबस्क्राइब कर लेना। और अगर आपका Glimastin M Tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।